4 दिनों तक चलने वाले आस्था का महापर्व छठ की शुरुआत आज से नहाए खाए के साथ हो गई है। कद्दू भात के साथ ही शुरू हो गई। ऐसे में सब्जी मंडी में कद्दू की मांग काफी बढ़ गई है, जिसका फायदा सब्जी माफिया साहिबगंज में उठा रहे हैं। साहिबगंज में कद्दू 100 रुपए से लेकर 120 रुपए तक बिक रहा है। आस्था के महापर्व की शुरुआत ही कद्दू भात से होती है। ऐसे में छठव्रतियों को कद्दू लेना मजबूरी है और उसी मजबूरी का फायदा सब्जी माफिया उठा रहे हैं। इन माफियाओं पर जिला प्रशासन का भी कोई नियंत्रण नहीं दिख रहा है। सब्जी विक्रेता अपने अपने हिसाब से कद्दू की कीमत लगा रहे हैं।
70 रुपये खरीदारी है हम लोग का।
बिक्री कितना हो रहा है?
बिक्री वही 90-100 ये सब दाम में बेच रहे हैं। खेती कम हुआ है, इसी कारण से पानी की वजह से खेती खराब हो गया, आमदनी नहीं है कद्दू का। जो किसान लोग के पास है थोड़ा बहुत किसी तरीका से रोक के रखा, वो लोग दाम सीधे बेचा अपना।
कद्दू में 100 रुपए की एक कद्दू मिल रही है और 1 रुपये भी कम नहीं, कम से कम पूजा के समय तो और कम करना चाहिए लोगों को।
तो ये साहिबगंज की तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। आज कद्दू की मांग काफ़ी ज़्यादा होती है और कद्दू बाजारों में काफ़ी महंगा है, लिहाजा जो श्रद्धालु हैं उन्हें थोड़ी परेशानी हो रही है कि आखिर वो इतने ऊंचे दामों पर कद्दू खरीद रहे हैं। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जो सब्जी माफिया है उनके चलते दामों में जो बढ़ोतरी है वो देखने को मिल रही है, जो बढ़ोतरी नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि काफ़ी संख्या में लोग पहुंचते हैं और इसकी खरीदारी करते हैं, लेकिन इसका फ़ायदा उठाते हुए सब्जी माफिया नजर आ रहे हैं और इसको लेकर के प्रशासन जो है वो भी कोई प्राइस तय नहीं कर पाती है और जो खास करके दुकानदार हैं उन्हें भी महंगी ये सब्जियां मिल रही है और ये महंगे दामों में बेच रहे हैं।